एग्जाम पास आ चुके हैं, एटीन्थ मार्च धीरे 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 पास आ रहा है और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं Economics का blueprint. और ये blueprint की स्टडी बहुत जरूरी है बिकॉज ये आपको बताएगा किस चैप्टर की कितनी weightage है। अगर हम इस पूरे Economics के पेपर की बात करें तो हम क्या करें, हमारे पास दो बुक्स हैं। एक बुक कौन सी आती है Macro Economics और एक बुक कौन सी आती है Indian Economic Development. जो फर्स्ट पार्ट है आपका वो रहने वाला है किसका, Macro Economics का। उसके अंदर आप देख रहे हैं सबसे पहला जो यूनिट है हमारा यूनिट वन। यूनिट वन की बात करते हैं तो इसकी weightage टोटल कितनी आ रही है स्टूडेंट्स, टेन मार्क्स की आ रही है। कितने मार्क्स की? टेन मार्क्स की। वन मार्क का क्वेश्चन कितना आने वाला है, वन। थ्री मार्क्स का क्वेश्चन कितना आएगा, वन। फोर मार्क्स का क्वेश्चन नहीं आएगा, फोर मार्क्स का क्वेश्चन नेशनल इनकम से नहीं आएगा। सिक्स मार्क्स का कितना क्वेश्चन आएगा, वन आएगा। अगर बात करते हैं यूनिट टू की, my dear friends, unit two क्या है, मनी एंड बैंकिंग। अब देखिए मनी एंड बैंकिंग की weightage कैसे है। मनी एंड बैंकिंग की बात करते हैं तो वन मार्क्स के क्वेश्चन टू आने वाले हैं, यानी यहां से दो स्मॉल क्वेश्चन आने हैं, यानी आपको यहां पे एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए रेडी रहना है। टू क्वेश्चंस आने हैं मनी बैंकिंग से वन मार्क्स के। अगर हम थ्री मार्क्स की बात करें तो थ्री मार्क्स का क्वेश्चन नहीं आना है यहां से। फोर मार्क्स की बात करते हैं अगर हम तो वन क्वेश्चन कितना आना है, फोर मार्क्स का आना है। तो देखिए फोर प्लस टू सिक्स weightage पूरी पूरी इस चैप्टर की आ जाती है। ओके जी, अगर आगे चलते हैं यूनिट थ्री की बात करें तो बात करते हैं determination of income and employment, determination of income and employment. अब देखिए यहां पे वन मार्क्स के question my dear friends four आ रहे हैं। अगर हम फोर मार्क्स की बात करें तो यहां पर टू क्वेश्चंस आपको फोर मार्क्स के आने हैं। ओके, आगे चलते हैं, बात आ गई है यूनिट फोर की, गवर्नमेंट बजट की बात आ गई है और सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन है वन और वन के साथ बना है स्टार, यानी आपको बजट के बजट चैप्टर के अंदर इंटरनल चॉइस मिलने वाली है। इंटरनल चॉइस मिलने वाली है किसके अंदर, बजट चैप्टर के अंदर। सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। अब देखिए यहीं पे आपको क्लियर कर देता हूं, यानी यहां पे स्मॉल क्वेश्चन नहीं आना है, थ्री नंबर का भी नहीं आना है, फोर नंबर का भी नहीं आना। यूनिट फाइव my dear friends क्या आ गई है, यूनिट फाइव किसकी बात कर रहे हैं हम, यूनिट फाइव की बात कर रहे हैं ओपन इकोनॉमी, यानी हम बीओपी की बात करेंगे और एक्सचेंज रेट चैप्टर की बात कर रहे हैं यहाँ पे। अब देखिए वन मार्क्स के क्वेश्चन आने वाले हैं थ्री, वन मार्क्स के क्वेश्चन कितने आएंगे थ्री, यानी यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन की तैयारी करनी है, एमसीक्यू यहां से आने वाले हैं, तो स्मॉल क्वेश्चन की तैयारी हम करेंगे अच्छे से। फिर अगर थ्री मार्क्स की बात करते हैं तो वन क्वेश्चन आना है, यानी फोर मार्क्स का यहां से नहीं आना है, सिक्स मार्क्स का यहां से नहीं आना है। ओके, अब देखिए पार्ट बी जो है वो क्या है, Indian economic development. Indian economic development प्यार से क्या बोलते हैं, IED, Indian economic development. Okay, अब देखिए यहां पे हम थ्री यूनिट्स की बात करेंगे। पूरा जो बुक है वो थ्री यूनिट्स में डिवाइड है, है ना, unit six, unit seven, unit eight, six, unit seven, unit eight. अब यूनिट सिक्स जो है हमारा, इसमें स्टार्टिंग के थ्री चैप्टर्स आ जाते हैं। First Indian economy on the eve of independence, second Indian economy during 1950 to 1990 और थर्ड क्या LPG, liberalisation, privatisation and globalisation. Unit six ये हो जाता है। तो यूनिट सिक्स के अंदर से देखें, यानी मैं यूनिट सिक्स कह रहा हूं तो आप इसको समझ लीजिए, हम Indian economic development में स्टार्टिंग के थ्री चैप्टर्स की बात कर रहे हैं। यहां पे चैप्टर वाइज अलग अलग नहीं है, सेपरेट नहीं है, पूरे यूनिट की बात करेंगे। यूनिट सिक्स की बात करेंगे, यानी स्टार्टिंग के थ्री चैप्टर्स की बात कर रहे हैं। अब देखिए यूनिट सिक्स में से वन मार्क्स के क्वेश्चन आने हैं थ्री, थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आना है वन और सिक्स मार्क्स का क्वेश्चन आना है वन। अब देखिए जो हमारा यूनिट सेवन है my dear friends, current challenges facing Indian economy, current challenges. अब यहाँ पे हम आगे के कितने चैप्टर्स की बात करेंगे, थ्री चैप्टर्स यहाँ पे कवर हो गए, थ्री चैप्टर्स यहाँ पे कवर हो चुके हैं। आगे नेक्स्ट फोर चैप्टर्स इस यूनिट के अंदर आते हैं, यूनिट सेवन के अंदर फोर चैप्टर्स आते हैं। कौन कौन से चैप्टर आएंगे, यहाँ पर क्या जाएगा, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन की बात करेंगे, रूरल डेवलपमेंट की बात करेंगे, एम्प्लॉयमेंट एंड ग्रोथ की बात करेंगे और एनवायरनमेंट और सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करेंगे। यानी इन चार चैप्टर्स को मिलाकर के अगर मैं टोटल weightage कहूं तो कितनी है, ट्वेंटी। ये चार चैप्टर कितने मार्क्स के आने वाले हैं, ट्वेंटी मार्क्स के आने वाले हैं। अब देखिए जिसे कहते हैं कि लॉटरी लग जाना, क्या लग जाना, लॉटरी। पूरे Economics की अगर आपको तैयारी करनी है my dear friends तो ध्यान से देखिए, जो आईईडी का यूनिट एट है, जो आईईडी का यूनिट एट है, यानी मैं किसकी बात कर रहा हूं, मैं बात करने वाला हूं इंडिया पाकिस्तान चाइना चैप्टर की, आईपीसी जिसे हम प्यार से बोल देते हैं, इंडिया पाकिस्तान चाइना। अब जरा उसकी weightage देख लीजिए my dear friends, आंखें फटी फटी रह जाएंगी। ध्यान से देखिए, इस चैप्टर की weightage एट मार्क्स का चैप्टर है। कितने मार्क्स का है, एट मार्क्स का चैप्टर है। यानी अगर आपने एक चैप्टर ही तैयार कर लिया तो आपको आठ नंबर मिल जाएंगे। तो जो स्टूडेंट्स थोड़ा घबरा रहे हैं कि हम पास कैसे होंगे, एक चैप्टर की तैयारी करने के बाद ही आपको एट मार्क्स मिलने वाले हैं। तो आईपीसी की तो पोस्टमार्टम कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं बहुत जल्दी ही, बाय बाय।